इस हाइवे के चौड़ा होने से काच्ची और प्रयाग के बीच का आना जाना अब और आसान हो गया। कावड यात्रा के दौरान कावडियों को और इस छेत्र के लोगों को जो परेशानी होती थी अब वो भी समाप्त हो जाएगी। इतना ही नहीं इसका राब कुम्ब के दौरान भी मिलेगा। भाई और भेनों आस्था से जुड़ी जगह हो या फिर किसी विशेश काम की। लोग कहीं भी आने जाने से पहले जरूर देते हैं कि वहां आना जाना कितना आसान है। इस प्रकार की इस्युविधाएं देशी विदेशी हर तरह के टुरिष्टों और श्रद्धालों को भी प्रोट्साहित करती है। बीते वर्षों में काशी के सुंद्री करण के साथ साथ यहां की कनेक्टिविटी पर जो काम हुआ है उसका लाब अब सब दूर दिखाई दे रहा है। नई हाइवे बनाना हो, पूल फ्राइव ओवर बनाना हो, ट्राफिक जाम कम करने के लिए रास्तों को चौड़ा करना हो, जितना काम बनारस और आसपास के इलाके में अभी हो रहा है, उतना आजादी के बाद कभी नहीं हुआ। बनारस का सेवक होने के नाते, मेरा प्रयास यही है कि बनारस के लोगों की दिक्कते कम हो, उनका जीवन और आसान बने।